नमस्कार, स्वागत है आपका अपने EXAMVAT पे। जैसा कि आप जानते हैं कि CUET PG 2024 2024 का नोटिफिकेशन आ चुका था। देर थी एप्लीकेशन फॉर्म्स के आने की, तो फाइनली एप्लीकेशन फॉर्म्स भी आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस नोटिफिकेशन में कुछ इन्फॉर्मेशंस दी गई हैं। मैं उन इन्फॉर्मेशंस पे चर्चा करूँ, काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन होने वाली हैं, कोई गलती नहीं करें, इसके लिए इस पूरे सेशन को ध्यान से सुनिएगा और सुन के फिर आगे बढ़िएगा। सबसे पहली चीज़ जो है साथियों वो ये है कि एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं वो स्टार्ट हुए हैं, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने के साथ बहुत सारी नई जो चुनौतियां हैं वो भी हमारे सामने आते हैं, चैलेंजेस सामने आते हैं और चैलेंजेस हमारे एप्लीकेशन फॉर्म को भरने से लेके एग्जाम तक बने ही रहते हैं। लेकिन अभी हमारा फोकस कहाँ है, एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे भरना है, कैसे भरने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मिस्टेक क्या नहीं करें हम। तो उन मिस्टेक से बचने के लिए हम आपको कुछ चीज़ें बताएंगे जो आपके बहुत काम आने वाली हैं। चलिए देखते हैं। आप अगर इस नोटिफिकेशन को देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है inviting online application for common university entrance test CUET PG 2024। अब की बार ये समय से होगा, मार्च में एग्जाम हो जाएंगे, उसके बाद जून में आपके सेशन स्टार्ट हैं, यानी आपके पास 2 से 3 महीने बाद में होंगे क्लास स्टार्ट होने में। यहाँ पे लास्ट ईयर अगर आप देखें तो लगभग 8 लाख समथिंग फॉर्म भरे गए थे, यानी लगभग 9 लाख के आसपास। अब की बार ये आंकड़ा 10 लाख से ऊपर जाएगा। खैर ये सेकेंडरी चीज़ें हैं, अभी हमारा मेन काम है ये समझना कि आखिर हमें एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त कौन सी गलतियां नहीं करनी है। पहले हम कुछ डेट्स देख लेते हैं जो कि आपके बहुत काम की हैं। अगर आप डेट्स में देखें तो यहाँ पे देखते हैं जो आपका एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो रहा है 26 दिसंबर। लिंक एक्टिवेशन की डिटेल आपको दे दी जाएंगी यहाँ पे। लास्ट डेट जो है 25 जनवरी, 25 जनवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं। ये डेट और बढ़ेगी, 10 फरवरी तक मैक्सिमम मान के चलिए। हमने कहा था कि 15 जनवरी तक फॉर्म आएंगे, लेकिन ये बहुत जल्दी आ गए। करेक्शन विंडो जो ओपन होगी वो 27 जनवरी से 29 जनवरी के बीच में रहेगी। और एडवांस सिटी इंटीमेशन आपको मिलेगा 4 मार्च को, जिसमें आपको सिटी की डिटेल दी जाएगी। आप एप्लीकेशन में एड्रेस जब आप भरेंगे, मैं बता दूंगा आपको कि कैसे आप अपना होम सेंटर या आप जहां रह रहे हैं वहां का सेंटर आप कैसे ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक स्टूडेंट हैं और आप दिल्ली में रहते हैं और आप सेंटर भी दिल्ली में लेना चाहते हैं, तो वो कैसे ले सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। भले ही आपका एड्रेस बंगाल का है, कर्नाटका है, आप ओडिशा से आते हैं, कोई इशू नहीं है। अगर इन डेट्स में आप दिल्ली रह के एग्जाम देना चाहते हैं वो भी पॉसिबल है। बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि नहीं यार, हमने घर का एड्रेस डाला है, हमारा फॉर्म नहीं भरा जाएगा, हमें दिल्ली में सेंटर नहीं मिलेगा, हमें घर जाना पड़ेगा। तो आप पैसे, बहुत सारे पैसे बचा सकते हो ट्रैवल के।
यहाँ पे आप देखिए <clears throat> एडमिट कार्ड जो है ये आएंगे सात मार्च को और डेट एग्जाम स्टार्ट होने ग्यारह मार्च। ग्यारह मार्च की डिटेल ऑलरेडी पहले ही दे दी थी, एनटीए ने, यूजीसी ने हर जगह पब्लिश कर दिया गया था कि अब की बार जो एग्जाम है वो ग्यारह मार्च से स्टार्ट होंगे और ये चलेंगे ग्यारह मार्च से लेके अट्ठाईस मार्च तक। आंसर की के चैलेंजेस चार अप्रैल से स्टार्ट होंगे। सवाल ये उठता है कि क्या ये टेंटेटिव भी हो सकता है? तो जी हाँ, आगे पीछे भी ये डेट्स हो सकती हैं, बहुत बड़ा इशू नहीं है। टाइमिंग क्या रहेंगी एग्जाम की, ये जो है ये आपको वेबसाइट पे बता दी जाएंगी। तीन शिफ्ट में ये एग्जाम होता है, दिन में एक दिन में टोटल तीन शिफ्ट चलती हैं, थ्री शिफ्ट में ये एग्जाम होगा। अब हम एक चीज़ और समझ लेते हैं, इसके फॉर्म को जब आप भरेंगे किन चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। सबसे पहली चीज़ मैंने बात की सेंटर की, कि आप अगर दिल्ली में रहते हो आप सेंटर कैसे ले सकते हैं, दिल्ली में ही सेंटर कैसे ले सकते हैं। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आप जानते हैं कि दो ऑप्शन होते हैं, एक होते हैं आपका परमानेंट एड्रेस, आप उसमें ऑप्शन देखेंगे तो एक परमानेंट एड्रेस का आता है, एक आपका जो होता है वो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो होता है वो होता है। उसका मतलब होता है कि आप वर्तमान में जहाँ रह रहे हैं जहाँ पे आपसे पत्राचार हो सके, जहाँ आपकी डिटेल्स भेजी जा सके, अगर कोई ऑफलाइन माध्यम से भेजनी हो तो। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है परमानेंट एड्रेस। परमानेंट एड्रेस आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करने के लिए होता है। जब भी आप किसी यूनिवर्सिटी में जाएंगे वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए यूज होता है। लेकिन अगर आप इसकी बात करें, ये आपका टेम्परेरी एड्रेस होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं दिल्ली में रह रहा हूँ लेकिन मेरा घर कहीं और है, तो मैं इस एड्रेस में यहाँ का लोकल एड्रेस डाल सकता हूँ। उससे फ़ायदा क्या होगा, मुझे मेरे नियर बाय कोई सेंटर मैं चुन सकता हूँ, नोएडा चुन सकता हूँ, गुड़गांव चुन सकता हूँ, फरीदाबाद चुन सकता हूँ। मतलब मेरे पास ये एडवांटेज है कि मैं किसी और स्टेट का होके अपने ही जहाँ मैं रह रहा हूँ करंट में वहाँ सेंटर ले सकता हूँ। तो सबसे पहली चीज़ ये, ये गलती आप मत करिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं, डीयू में पढ़ रहे हैं, बीएचयू में पढ़ रहे हैं, एग्जाम उनको उसी शहर में देना है, लेकिन गलती सिर्फ एक होती है, वो दोनों जगह कर जो आपका परमानेंट एड्रेस है उसी पे टिक कर देते हैं। करंट एड्रेस भी यही है और वो भी वही है। तो परमानेंट में जो आपका मूल निवास में एड्रेस है वो डालिए और उसके बाद करंट एड्रेस में वो डालिए जहां आप वर्तमान में रह रहे हैं। उससे फ़ायदा होगा, आपको अपना मन चाहा सेंटर मिल जाएगा। दूसरी चीज़, आपको मैक्सिमम यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करनी है, मतलब सिलेक्ट ऑल पे ही क्लिक करना है, सिलेक्ट ऑल, ठीक है। उसका फ़ायदा क्या है, आप कल को मान लो जेएनयू की कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए, लेकिन आपने केवल जेएनयू चुना तो आपका डीयू का ऑप्शन खत्म, बीएचयू का ऑप्शन खत्म। इसलिए सिलेक्ट ऑल करिए, इसके पैसे नहीं लगते। सब्जेक्ट जब आप चुने तो कम से कम दो सब्जेक्ट का एग्जाम दें जिनमें आपको इंटरेस्ट हो। ऐसा नहीं कि EXAMVAT को फॉलो करके तो आपने दो मर्जी से कोई भी डाल दिया, ऐसा भी नहीं करना है। आपने क्या करना है, कोई से दो सब्जेक्ट चुनने हैं जो आपका इंटरेस्ट हो। एक तो वो सब्जेक्ट जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं और एक ऐसा सब्जेक्ट उससे सिमिलर मिलता जुलता हो या फिर आपकी तैयारी में हो कि हाँ मैं इसे भी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। ये तीन चार चीज़ें हैं, अगर ये चीज़ें आपने करी तो आप बहुत ही स्मूथली एक तो अच्छा यूनिवर्सिटी पाएंगे। देखिए सबसे ज़्यादा कंपटीशन कहाँ मिलेगा, जेएनयू में, सबसे ऊपर जेएनयू है, उसके बाद आपका बीएचयू आता है, बीएचयू के बाद आपका डीयू आता है, डीयू के अलावा आपका यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद आता है, इसके बाद बाकी डैश डैश जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, अभी जामिया और एएमयू ने अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया है। जामिया और एएमयू का अभी कोई लेटर नहीं ऐसा पब्लिश हुआ है जिससे ये पता चले कि वो सीयूईटी का हिस्सा बन रही है। पिछले साल यूनिवर्सिटियाँ हिस्सा बनी थी लेकिन सारे कोर्सेज में नहीं बनी थी और मेजर कोर्सेज में तो बनी ही नहीं। तो वहाँ से एक चीज़ क्या क्लियर हुई कि अभी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ही लगा हुआ है कि यहाँ से नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया किसी भी प्रकार का। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके पास लगभग लगभग 70 डेज बचे हैं और इन 70 दिनों को आपको बहुत बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना है। मैं ये 70 दिन उस स्टूडेंट के हिसाब से बता रहा हूँ जिसका एग्जाम 11 मार्च को होगा, क्योंकि मेरे लिए वो इंपॉर्टेंट है। 28 वाला अभी इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं क्योंकि उसके पास बाकी 15 दिन 20 दिन और हैं, लेकिन यहाँ पे 70 दिन उस 11 मार्च वाले स्टूडेंट के पास बचे हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट अब आपने क्या करना है, किसी भी प्लेटफॉर्म को फॉलो करिए। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप EXAMVAT को फॉलो करिए, आप किसी भी प्लेटफॉर्म को फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे देखिए मॉक टेस्ट लगाइए। अगर आपको क्लासेस लेने की नीड है आप पेड क्लासेस लीजिए। देखिए क्योंकि प्लेटफॉर्म्स भी पैसे से चलते हैं, फ्री में नहीं चलते हैं। वहाँ पे पेड क्लासेस मिल रही हैं, पेड क्लासेस लीजिए, मॉक टेस्ट लीजिए। मेंटरशिप मिल रहा है तो सौ दो सौ पाँच सौ रुपये खर्च कर लीजिए, मेंटरशिप ले लीजिए, ताकि आपको एक बंदा गाइड करने के लिए रहेगा, भाई तुम्हें ये करना है, ये करना है, ये गलतियाँ नहीं करनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट होता है सेल्फ स्टडी। सबसे इंपॉर्टेंट है self study. Self study plan बनाइए, अपना जो सिलेबस है उसको उतार के नीचे रख, अपने प्रिंट, एक प्रिंट फॉर्म में अपनी टेबल पर रखिए, दीवार पे चिपकाइए। और सिलेबस जो है साथियों वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप आज पहला टॉपिक ख़त्म करते हैं, सत्तरवें दिन आपको पता चलेगा आपके उस प्रिंटेड पेज पे टिक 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 लग चुका है और कहीं ना कहीं आपका वो सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से कवर हो चुका है। गलतियां नहीं करनी है। बाकी चीज़ें मैं लाइव सेशन में डिस्कस करूंगा। आपके मन में अगर कोई भी सवाल है, कोई भी संशय है एडमिशन को लेके, एप्लीकेशन फॉर्म को लेके, यूनिवर्सिटी सिलेक्शन को लेके, तो ये नंबर जो है इस पे आप व्हाट्सएप मैसेज करिएगा, कॉल प्लीज़ मत करिएगा। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। इसके अलावा आप हमारा एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से, जहाँ पे आपको मॉक मिलने वाले हैं। और साथ ही साथ हमारा Telegram चैनल है उसे फॉलो कर लीजिए, जहाँ पे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिलती हैं। और Telegram हमारा जो है वो EXAMVAT ऑफिशियल नाम से सर्च करेंगे तो आ जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी उसके बारे में डिटेल दी गई है, आप उस पर भी क्लिक करके डायरेक्ट हमसे जुड़ सकते हैं। <clears throat> चैनल पे अगर पहली बार आए हैं और अगर आपको हमारा कंटेंट बेहतर लगता है तो बेझिझक सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने साथियों के साथ, लाइक करिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको सारे अपडेट जो आपके रिलेटेड हैं CUET से वो आपको प्राप्त हो सकें। शुभकामनाओं सहित विदा लेता हूं आपसे, मिलता हूं किसी और सेशन में। All the best, wish you a good university in upcoming days. आशा करता हूँ आप अपने सपनों के विश्वविद्यालय के सपने को साकार कर पाएँ, ऐसी मेरी प्रार्थना रहेगी, विशेष रहेंगी आपके लिए। All the best again, see you in next session. Don't forget to like, share and subscribe the ExamVat, and don't forget to join our Telegram channel for more updates related to MCQs and other things also related to exams. So it's very important. बहुत सारे ग्रुप्स आपने ज्वाइन कर रखे होंगे, ज्वाइन द ExamVat ऑफिशियल। फालतू कंटेंट आपको मिलेगा नहीं, फालतू मैसेजेस नहीं मिलेंगे, आपका टाइम भी बचेगा, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी और हर एक सवाल का जवाब आपको इस व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर पे भी मिल जाएगा। अगेन शुक्रिया।